uttrakhand police S I का नोटिफिकेशन रिलीज होने के बाद कई अभ्यर्थी जो है पंद्रह सौ पचास police कांस्टेबल का इंतजार कर रहे हैं। इसी क्रम में ये भर्ती कब जारी की जाएगी इसके बारे में हम डिटेल जानेंगे। साथ ही जानेंगे कि जिन अभ्यर्थियों ने प्रीवियस police कांस्टेबल का एग्जाम दिया था और कुछ अंकों से उनका रह गया था सिलेक्शन में, तो उनका जो है वेटिंग लिस्ट कब जारी की जाएगी और इसकी अपडेट आपको जल्द मिलने वाली है, शाम तक मिल जाएगी। इसके बारे में डिटेल बताने वाला हूं। नई भर्ती में जो है पंद्रह से पचास पर जब वेटिंग जब नोटिफिकेशन रिलीज होगा तो उसमें क्या जनरल कैटेगरी की अठारह अठारह से अट्ठाईस वर्ष के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, पूरी जानकारी जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो जल्द ही आपको एक अपडेट देखने को मिल सकता है। police कांस्टेबल भर्ती में एक सौ पचानवे ने नहीं किया ज्वाइनिंग, वेटिंग लिस्ट की मांग। ठीक है, तो जैसे कि आपने न्यूज़पेपर में कई बार देखा होगा और ये अभी तक न्यूज़पेपर तक ही सीमित है, लेकिन आज शाम छः बजे तक आपको एक लेटेस्ट अपडेट देखने को मिल सकती है, क्योंकि police प्रशासन या फिर police महानिदेशक में बेरोजगार संघ के जो अध्यक्ष हैं बॉबी पवार, उनके द्वारा आ, मांग की जाएगी और police महानिदेशक द्वारा यहाँ पे एक लेटेस्ट अपडेट बताया जाएगा कि कितने अभ्यर्थी होंगे जिनका यहाँ पे वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी, यानी उन्हें आ, मौका दिया जाएगा police कांस्टेबल में। क्योंकि ऐसा हुआ कि जिन अभ्यर्थियों का police कांस्टेबल में सिलेक्शन हुआ उनका किसी अन्य उसके बड़े लेवल के एग्जाम में भी सिलेक्शन हो गया, तो उन्होंने police कांस्टेबल का पद जो है ज्वाइन नहीं किया, उन्होंने जो नेक्स्ट जो एग्जाम में उनका सिलेक्शन हुआ वो ज्वाइनिंग करी। तो इस तरह से इक्यानवे पचानवे पद जो है ऐसे ही खाली हैं, तो उस पर भर उस पर आप क्या करना है, फिलअप किया जाएगा वेटिंग लिस्ट के माध्यम से। जैसे कि बताया गया था इस न्यूज़पेपर में, police कांस्टेबल भर्ती में चुने गए पंद्रह सौ इक्कीस में से एक सौ पचानवे अभ्यर्थियों ने ज्वाइनिंग नहीं किया, इस वजह से ये पद जो है अब खाली रह गए हैं। भाजपा नेता रविंद्र जुगरांद ने police महानिदेशक मुख्यालय में आई जी कार्मिक विम्पी सचदेवा से मुलाकात कर मांग की है कि एकल सवर्ण के नए नियम के तहत इन खाली पदों के लिए वेटिंग लिस्ट जारी की जाए, जो कि आज आपको छः बजे तक दिख सकता है। इसका एक लेटेस्ट अपडेट, आप अपडेटेड रहें और चैनल के साथ जुड़े रहें। साथ ही इसमें कहा गया जुगरांत जी के द्वारा कि सरकार ने दस अक्टूबर को एकल सवर्ण के पदों पर परिणाम के साथ वेटिंग लिस्ट जारी करने की नियमावली जारी की है। इसके तहत खाली रहने वाले पदों को वेटिंग लिस्ट से भरे जाने का प्रस्ताव किया गया है। तो इस पर एक लेटेस्ट अपडेट आपको आज दिख जाएगा। जैसे ही अपडेट आती है आपको मैं जानकारी दे दूंगा। साथ ही हम बात करेंगे जो नई भर्ती अपडेट है वो कब तक आपको देखने को मिल सकती है।
नई भर्ती अपडेट जो है उसमें एज लिमिट क्या रहने वाली है जनरल कैटेगरी के लिए, तो मांग तो बहुत सारी की गई है। यहाँ पर अट्ठाईस वर्ष करने की जो है अधिकतम करने की कई कोशिश कई कवायद चल रही है, परंतु देखेंगे कि क्या अट्ठाईस वर्ष हो पाएगी या नहीं। जनरल कैटेगरी की अट्ठाईस वर्ष अधिकतम होनी यहाँ पे चाहिए। लेकिन यदि हम बात करें यूपी पुलिस का जो अभी नोटिफिकेशन आउट किया गया उसमें बाईस वर्ष रखी गई थी अधिकतम आयु सीमा मेल कैंडिडेट्स जनरल कैटेगरी की, लेकिन जब मांग की गई कि आयु सीमा को बढ़ाया जाए तो तीन वर्ष के लिए बढ़ाया गया, तो पच्चीस करा गया। तो इसी तरह की तर्ज पर या उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की तर्ज पर जो भर्ती का यहाँ पर जनरल कैटेगरी का जो एज लिमिट रहने वाला है मैक्सिमम पच्चीस वर्ष तक रह सकता है। यदि ये मांग पूरी कर ली जाती है जो एक पत्रांक जारी किया गया है, तो इसके अकॉर्डिंग आपकी जो है अट्ठाईस वर्ष हो सकती है। लेकिन जो आपकी नाइन्टी परसेंट चांस है आपकी पच्चीस तक रह सकती है जनरल कैटेगरी की। ये डिपेंड करता है सी एम पे और police मुख्यालय के द्वारा। फिलहाल आप मान के चलिए कि जो आपकी जनरल कैटेगरी की रहेगी अठारह से पच्चीस रहेगी जी, और उसके बाद जो रिजर्व कैटेगरी है उनकी उनको छूट मिल जाएगी, किसी में पाँच वर्ष की छूट मिलती है और किसी में तीन वर्ष की छूट मिलती है, तो आप ये जान लें, ठीक है। तो इस तरह से आप अभी पच्चीस वर्ष मान सकते हैं। अगली न्यूज़ दिखेगी आपको police कांस्टेबल जो नई भर्ती अपडेट आएगी उसके बारे में आपको शाम तक जानकारी मिल जाएगी कि किस मंथ में ये भर्ती जारी की जाएगी। जैसे कि आपने अभी तक जो अपडेट सुना होगा police भर्ती को लेकर, वो बताया गया कि छः महीने में होगी police के अधिकांश भर्तियाँ, ठीक है। तो इसमें आपके जो है पंद्रह से पचास जो हैं वो भी भरा भरने की पूरी यहाँ पे कवायद कवायद चल रही है। तो कब तक ये भर्ती जारी की जाएगी, एक मंथ आपको यहाँ पे बताया जाएगा आज शाम तक। तो लेटेस्ट अपडेट आपको जल्द मिलने वाली है, जैसे ही अपडेट आती है आपको जानकारी मिल जाएगी। तो आप चैनल के साथ जुड़े रहें। आइए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।